अब हम सिग्नल्स को ढूंढ रहे हैं। जब वो मिल जाएंगे तो हमें नजदीकी लोकेशन का पता चल जाएगा।
कलेक्टिवली चौबीस।
एक तरफ जनता शाहरुख खान की अगली फिल्म jawan के ट्रेलर के इंतजार में नजरें बिछाए बैठी है, तो दूसरी तरफ मेकर्स ने ट्रेलर की जगह फिल्म का नया गाना थमा दिया है। jawan के नए गाने Not Ramaiya Vastavaiya release कर दिया गया है और ये गाना एक मजेदार डांस नंबर जैसा लग रहा है। ये गाना रिलीज होते ही ट्रेंडिंग लिस्ट में छा गया है। गाने में शाहरुख खान का कूल अवतार फैंस को देखने को मिल रहा है। अपने डांस मूव से एक बार फिर शाहरुख ने फैंस का दिल जीत लिया है। इस गाने को रिलीज हुए अभी 24 मिनट लगभग हुए हैं और इस गाने को 4 लाख से ज्यादा लोग देख चुके हैं। Not Ramaiya Vastavaiya गाने को अनिरुद्ध रविचंद्र, विशाल ददलानी और शिल्पा राव ने गाया है। गाने को अनिरुद्ध ने कंपोज किया है और कुमार ने इसके लिरिक्स लिखे हैं। गाने की बीट शानदार है, इसे सुनते ही आपके पैर थिरकने लगेंगे। jawan का ये गाना जरूर नया है, लेकिन इस गाने के टाइटल में आया रमैया वस्तावैया बहुत पुराना है। एकदम सटीक जोड़ा जाए तो 68 साल पुराना। शाहरुख के इस नए गाने से Hindi सिनेमा के फैंस को एक पुराना गाना जरूर याद आ जाएगा। Hindi सिनेमा के लेजेंड राजकुमार की फिल्म श्री 420, जो कि ईयर 1955 में आई थी, रमैया वस्तावैया टाइटल का गाना था। इस गाने को सुनकर बहुत लोगों के पैर थिरके होंगे, लेकिन क्या आपको पता है कि इस रमैया वस्तावैया का मतलब क्या है? जितना मजेदार राज कपूर का गाना था, उतना ही मजेदार इस गाने के पीछे का किस्सा है। आइए आपको बताते हैं। किस्सा कुछ यूं बताया जाता है कि श्री 420 के गाने कंपोज करते हुए संगीतकार जोड़ी शंकर जयकिशन अपना बेस्ट दे रहे थे और गाने लिखने का जिम्मा मिला था उस दौर के दो बेहतरीन गीतकारों हसरत जयपुरी और शैलेंद्र को। चार लोगों की ये टीम गानों पर काम करने के लिए रोज खंडाला जाया करती थी और रास्ते में ये लोग चाय नाश्ते के लिए हाईवे किनारे एक दुकान पर रुकते थे। इस दुकान पर काम करने वाले एक वेटर का नाम रमैया था। रमैया तेलुगु था और हैदराबाद में बड़े हुए शंकर तेलुगु बोलना जानते थे, तो वो हमेशा रमैया को तेलुगु में ऑर्डर दिया करते थे। ऐसे ही एक वर्क ट्रिप पर जब ये चारों चाय नाश्ते के लिए रुके तो शंकर ने ऑर्डर देने के लिए रमैया को बुलाया, लेकिन उस समय रमैया किसी और टेबल पर बिजी था। थोड़े इंतजार के बाद शंकर ने रमैया को फिर से आवाज देते हुए कहा, वस्तावैया। तेलुगु में वस्तावैया का मतलब होता है आएगा या फिर नहीं। रमैया को जल्दी आने का इशारा करते हुए शंकर ने गुनगुनाना शुरू कर दिया, रमैया वस्तावैया, रमैया वस्तावैया। शंकर गाने लगे तो जयकिशन ने टेबल पर ताल देनी शुरू कर दी, लेकिन सिर्फ एक लाइन से मामला न जमते देख शैलेंद्र ने तुरंत जोड़ा, मैंने दिल तुझको दिया।
रमैया के आने और ऑर्डर लेने तक चारों ने सोच लिया कि ये एक अच्छा गाना बन सकता है। बस रमैया वस्तावैया की जगह कुछ Hindi शब्द लगाने की जरूरत थी, क्योंकि तेलुगु शब्दों का मतलब Hindi ऑडियंस को समझ आए ना आए, लेकिन इस धुन में रमैया वस्तावैया साउंड इतना सही कर रहा था कि इसे बदलने से मजा नहीं आ रहा था। इसी तरह गाने के टाइटल रमैया वस्तावैया को फिल्मों के लिए भी यूज किया गया। इसे दो फिल्मों के टाइटल में इस्तेमाल किया गया। इसमें से एक तेलुगु फिल्म थी जिसकी लीड कास्ट में जूनियर एनटीआर, सामंथा और श्रुति हसन थे। दूसरी बॉलीवुड फिल्म थी और इसमें भी श्रुति हसन थी, लेकिन इसमें उनके हीरो गिरीश कुमार थे। शाहरुख खान की jawan का दूसरा ट्रेलर 31 अगस्त को रिलीज होने जा रहा है। पहले ट्रेलर से ही लोग काफी एक्साइटेड हो गए हैं। अब जब से दूसरे ट्रेलर की अनाउंसमेंट हुई है तब से फैंस को इसका इंतजार नहीं हो रहा है। शाहरुख ने खुद ट्रेलर की रिलीज डेट की अनाउंसमेंट की थी। उन्होंने लिखा था, jawan का जश्न मैं आपके साथ ना मनाऊं ये नहीं हो सकता। आ रहा हूं मैं बुर्ज खलीफा पर 31 अगस्त को 9 बजे, मेरे साथ jawan का जश्न मनाएं। और क्योंकि प्यार दुनिया का सबसे खूबसूरत एहसास है, तो प्यार के रंग में रंग जाओ और आओ लाल रंग पहने। क्या कहते हैं, तैयार? तो आप कितने तैयार हैं मैं फटाफट से बताइए कमेंट सेक्शन में। और जाते जाते इस वाले वीडियो को कर दीजिए लाइक और शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए। और मुझे यानी कि श्रुति को दीजिए इजाजत। नमस्कार।